दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों, जैसा कि मैंने आप सभी से वादा किया था कि फ्राइडे के दिन गोविंदा की एक फिल्म के बारे में जरूर बताया जाएगा, तो आज फ्राइडे का दिन है और गोविंदा की फिल्म के बारे में बताना तो बनता है। हालांकि जिस फिल्म के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं, ये फिल्म जितेंद्र और शत्रुघ्न सिन्हा साहब की है और इस फिल्म में गोविंदा की एक छोटी सी भूमिका थी, लेकिन उसी भूमिका ने फिल्म में जान डाल दी थी। जहां दोस्तों आज फ्राइडे का दिन है तो गोविंदा की फिल्म के बारे में तो बताना बनता है। तो बात करने वाले हैं आज ख़ुदगर्ज फ़िल्म के बारे में। फिल्म से जुड़ी बहुत सारी ऐसी सच्ची बातें, फिल्म से जुड़े बहुत सारे ऐसे अननोन फैक्ट हैं जो बहुत ही कम लोग जानते हैं। साथ ही साथ फिल्म के Box Office Collection के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में तो पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है फिल्म खुदगर्ज की। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बस आप सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ comment में ये जरूर बताइएगा कि नेक्स्ट फ्राइडे को गोविंदा की किस फिल्म के बारे में आपको बताया जाए। 31 जुलाई साल उन्नीस सौ सतासी में रिलीज हुई थी फिल्म खुदगर्ज और इस फिल्म में हमें नजर आए थे भानुप्रिया, जितेंद्र, शत्रुघ्न सिन्हा, गोविंदा, नीलम, अमृता सिंह। और फिल्म को डायरेक्ट किया था राकेश रोशन ने और प्रोड्यूस भी इस फिल्म को राकेश रोशन ने ही किया था और फिल्म को म्यूजिक भी राकेश रोशन ने ही दिया था। अगर बजट की बात की जाए तो तकरीबन 2 करोड़ रुपए के बजट में बनी थी यह फिल्म और Box Office India पर इस फिल्म ने 4 करोड़ 70 लाख रुपए की शानदार कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 9.5 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक ड्रामा फैमिली म्यूजिकल फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं फिल्म से जुड़े कुछ अननोन फैक्ट के बारे में। नंबर 1, दोस्तों ये बात आपको थोड़ी अजीब जरूर लगेगी लेकिन ये बिल्कुल सच है। राकेश रोशन ने ख़ुदगर्ज फ़िल्म की रिलीज होने से ठीक पहले भगवान के सामने खड़े होकर ये वादा किया था कि अगर ख़ुदगर्ज फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल होती है तो वो अपना सर जिंदगी भर के लिए मुंडवा लेंगे। और उसके बाद जब फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई करते हुए अच्छे तरीके से सफल हुई तो राकेश रोशन ने भगवान से किए हुए वादे को पूरा किया और उसका पालन किया और उसके बाद कभी भी अपने सर पर बाल नहीं रखे। नंबर 2, दोस्तों अमृता सिंह ने इस फिल्म के कुछ सालों पहले ही फिल्मों में काम करना शुरू किया था। अमृता सिंह की सबसे पहली फिल्म साल उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज हुई थी। सनी देओल के साथ बेताब फिल्म से उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी। लेकिन दोस्तों मजेदार बात तो यह है कि अमृता सिंह ने ख़ुदगर्ज फ़िल्म में अभिनेत्री नीलम की मां की भूमिका निभाई थी और नीलम की उम्र और अमृता सिंह की उम्र में कोई ज्यादा फर्क नहीं था।
नंबर तीन, दोस्तों ख़ुदगर्ज फ़िल्म में जो शत्रुघ्न सिन्हा जो शत्रुघ्न सिन्हा साहब का बिहारी वाला किरदार था, असल में वो चरित्र मूल रूप से दक्षिण भारतीय चरित्र था और ये रोल शत्रुघ्न सिन्हा से पहले रजनीकांत और कमल हसन को ऑफर किया गया था, लेकिन दोनों ने इस ऑफर को ठुकरा दिया था। उसके बाद शत्रुघ्न सिन्हा को फिल्म के लिए साइन किया गया और चरित्र को दक्षिण भारतीय से बदलकर उत्तर भारतीय कर दिया गया था। नंबर चार, दोस्तों राकेश रोशन ने ख़ुदगर्ज फ़िल्म के सफल हो जाने के बाद अपनी सभी फिल्मों के नाम, जो उनकी फिल्मों के नाम थे वो के अक्षर से शुरू किए थे और कमाल की बात तो ये थी कि उनमें से ज़्यादातर फिल्में सफल साबित हुई थी। नंबर पाँच, दोस्तों ख़ुदगर्ज फ़िल्म से किरण कुमार ने भी हिंदी फिल्मों में वापसी की थी और उन्होंने इस फिल्म में एक विलेन की भूमिका निभाई थी और किरण कुमार का सपना था कि उनके पिता जीवन ख़ुदगर्ज फ़िल्म की रिलीज देखे, लेकिन फिल्म के रिलीज होने से ही कुछ दिन पहले उनके पिता का निधन हो गया था। नंबर छह, दोस्तों जब राकेश रोशन ने भानुप्रिया को देखा था तब राकेश रोशन ने अपनी फिल्म के दौरान ही भानुप्रिया को ख़ुदगर्ज फ़िल्म के लिए साइन कर लिया था। इसके अलावा अमृता सिंह ने इस फिल्म में सिर्फ राकेश रोशन की वजह से काम किया था और इसके लिए उन्होंने अपनी फीस से भी कम, यानी कि जो बाजार फीस थी उनकी अमृता सिंह की, उस फीस से भी कम शुल्क वसूल किया था राकेश रोशन से। नंबर सात, दोस्तों उस टाइम पहलाज निहलानी मुंबई क्षेत्र की फिल्मों के डिस्ट्रीब्यूटर थे और ख़ुदगर्ज फ़िल्म की रिलीज के दौरान गोविंदा और पहलाज निहलानी के दरमियान थोड़ी समस्याएं चल रही थी और इस वजह से पहलाज निहलानी ने गोविंदा की किसी भी तस्वीर को फिल्म के पोस्टरों पर नहीं लगाया था और इसके जवाब में गोविंदा ने कहा था कि उन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि फिल्म में उनकी भूमिका काफी छोटी थी। नंबर आठ और आखिरी अननोन फैक्ट, दोस्तों साल उन्नीस सौ सतासी में सबसे ज्यादा कमाई करने के मामले में फिल्म खुदगर्ज तीसरे नंबर पर थी और साल की तीसरी सबसे बड़ी फिल्म थी, लेकिन इस फिल्म का रिकॉर्ड अनिल कपूर की फिल्म मिस्टर इंडिया ने तोड़ दिया था जो इस साल दूसरे नंबर पर थी और इस साल की सबसे बड़ी और पहले नंबर पर थी धर्मेंद्र साहब की फिल्म हुकूमत, जिसने बॉक्स ऑफिस पर सभी रिकॉर्ड तोड़ डाले थे और साल उन्नीस सौ सतासी की सबसे बड़ी फिल्म बनी थी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ comment में जरूर बताइएगा कि अगले फ्राइडे को गोविंदा की किस फिल्म के बारे में बताया जाए। Thank you.